नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल ias with harimohan में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं सीता सिंह आज आपके साथ लाइफ प्रोसेस चैप्टर की लास्ट क्लास डिस्कस करने जा रही हूँ, जिसमें मैं टॉपिक डील करूँगी एक्सक्रीशन इन लिविंग ऑर्गेनिज्म, माने सजीवों में उत्सर्जन कैसे होता है। तो हालाँकि चैप्टर में तो हम सभी सजीवों के बारे में बात करेंगे जिनसे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन यहाँ डायग्राम जो दिखाया है, पिक्चर में जो मैं आपको दिखा रही हूँ, वो मेनली ह्यूमन के एक्सक्रीटरी सिस्टम को दिखाया है। क्यों? क्योंकि हम आइडियल मान के चलते हैं कि लास्टली हमें किसके बारे में पढ़ना है, अपने खुद के एक्सक्रीटरी सिस्टम को डिटेल में पढ़ना है। चलिए बात करते हैं, आप चैप्टर के अंदर जाते हैं और किन किन टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि एक्सक्रीशन होता क्या है। तो एक्सक्रीशन को डिफाइन करने के लिए हम बोलेंगे कि शरीर के अंदर होने वाली वह प्रक्रिया, वह वो प्रोसेस जिसके द्वारा सजीव अपनी बॉडी में प्रोड्यूस हुए वेस्ट मटेरियल को बॉडी से बाहर डिस्कार्ड करते हैं। तो हम बात करते हैं the biological process involve in the removal of harmful metabolic waste from the body is called excretion. Different organisms use different mechanisms to do this. For example, many cellular unicellular organisms remove their waste by simple diffusion from the body surface into the surrounding. अभी अभी मैंने आपसे बात की कि देखिए बॉडी के अंदर वेस्ट प्रोड्यूस होगा कैसे, हम खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद में रेस्पिरेशन की प्रोसेस हुई और रेस्पिरेशन की प्रोसेस में एक तो CO2 नाम का वेस्ट निकला, वो हमने लंग्स के थ्रू बाहर रिलीज कर दिया। इसके अलावा हम जो भी फूड मटेरियल ले रहे हैं उसमें प्रोटीन्स थे और प्रोटीन्स टूट के अमीनो एसिड्स बनते हैं। अमीनो एसिड्स अपने आप में एक्सप्लेन करता है कि इसके पास नाइट्रोजन है। बॉडी नाइट्रोजनस वेस्ट को टॉलरेट नहीं कर पाती है और इन वेस्ट को बॉडी से बाहर डिस्कार्ड करना ज़रूरी हो जाता है। तो जो सिंपल से ऑर्गेनिजम्स हैं लाइक अमीबा, ये मैं आपके सामने बना रही हूँ। अमीबा के अंदर एक वैक्यूल हमने डिस्कस की थी सेल चैप्टर में, जिसका नाम था कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल। ये कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल के अंदर अपने सारे वेस्ट को इकट्ठा करता है और उसके बाद कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल एक्सोसाइटोसिस के थ्रू बॉडी से बाहर डिस्कार्ड हो जाती है। क्यों? क्योंकि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हमेशा एनवायरनमेंट के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में रहते हैं, इसीलिए वो इजीली एनवायरनमेंट से कुछ भी ले सकते हैं और कुछ भी दे सकते हैं, और इसके लिए उनको जो सिंपल सी प्रोसेस यूज करनी होती है उस प्रोसेस का नाम है डिफ्यूजन। लेकिन हम मल्टी सेलुलर हैं तो हम ऐसा नहीं कर सकते। पहली क्लास में भी हमने डिस्कस किया था, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स के पास में हमेशा हर काम को करने के लिए एक वेल डेवलप्ड ऑर्गन सिस्टम होता है, राइट। और ये जो ऑर्गन सिस्टम है ये अपने अपने कामों को ढंग से कर पाता है, लेकिन हमेशा ऑर्गन सिस्टम का कोई ना कोई ऑर्गन जो है वो एनवायरनमेंट के कांटेक्ट में होता है।
तो देखिए, अगर बात करेंगे हम कि वेस्ट कौन सा है और कैसे रिमूव करना है, तो मेनली अगर हम सिर्फ नाइट्रोजनस वेस्ट वेस्ट की बात करें तो नाइट्रोजनस वेस्ट जो होता है वो तीन फॉर्म में डिस्कार्ड किया जाता है और वो तीनों के नाम है, एक तो अमोनिया, दूसरा यूरिया और तीसरा यूरिक एसिड। पहला नाम अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड। अमोनिया ज़्यादातर एक्वेटिक एनिमल्स डिस्कार्ड करते हैं और सबसे बड़ी बात हम मैं आपको यहाँ बताऊंगी कि अमोनिया इन तीनों में से सबसे ज़्यादा टॉक्सिक होती है। अमोनिया के डिस्कार्ड करने के लिए, अमोनिया को अच्छे तरीके से डिस्कार्ड करने के लिए बहुत सारे पानी की ज़रूरत होती है। तो हम लोग इस एनवायरनमेंट में नहीं रहते हैं कि हम बहुत सारे पानी का वेस्ट बर्दाश्त कर सकें। हमारी बॉडी के जो ऑर्गन्स, जब किडनी की बात करेंगे, किडनी हो गई, उधर हमने पहले बात करी थी डाइजेशन में कि लार्ज इंटेस्टाइन थी, ये तो पानी का बहुत ज़्यादा रीएब्जॉर्प्शन करते हैं और पानी को बॉडी बॉडी से बाहर नहीं जाने देते। लेकिन जो लोग पानी में रहते हैं उनके पास पानी की कोई कमी नहीं होती है और वो इस तरीके से अमोनिया गैसियस फॉर्म में डिस्कार्ड करते हैं एज अ वेस्ट, जो कि पानी में बाद में घुल जाती है। तो वो एनिमल्स जो अमोनिया को एज अ वेस्ट डिस्कार्ड करते हैं उनको बोलते हैं अमोनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स। क्या बोलते हैं? Ammonotelic organisms. ये अमोनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं कौन कौन से? बोनी फिशेस होती हैं, टेडपोल होते हैं, पानी में जो इंसेक्ट्स वगैरह पाए जाते हैं वो भी अमोनिया की फॉर्म में ही अपना वेस्ट को डिस्कार्ड करते हैं। तो आप दिमाग में एक कॉन्सेप्ट रखिए कि ऑर्थोपोड्स, ऑर्थोपोड्स में जब क्वेश्चन आएगा तो वहाँ कंफ्यूजन होता है, क्योंकि ऑर्थोपोड्स में हम बात करते हैं तो हम अमोनिया नहीं कहते, लेकिन कुछ एक के केसेस में आंसर अमोनिया सही होता है। तो ऑर्थोपोड एक ऐसा ग्रुप है, एक ऐसा फाइलम है जो 70% एनिमल किंगडम को कवर कर लेता है अकेला। क्यों? क्योंकि उसमें इंसेक्ट्स आते हैं। लेकिन क्रस्टेशियंस जो इसमें एक क्लास होती है क्रस्टेशिया, और ये यहाँ पर क्या होते हैं, पानी में रहने वाले भी ऑर्थोपोड्स हैं। तो जो पानी में रहने वाले ऑर्थोपोड्स होते हैं वो अमोनिया की फॉर्म में अपने वेस्ट को डिस्कार्ड करते हैं। इसके बाद सबसे टॉक्सिक कौन सी हुई? अमोनिया। उसके बाद इससे थोड़ी सी कम टॉक्सिक हुई यूरिया। तो हमने कहा कि बहुत सारे टेरेस्ट्रियल एनिमल्स जैसे मैमल्स हैं, एम्फीबियंस हैं, शार्क्स हैं और बोनी फिशेस वगैरह क्या करती हैं, ये यूरिया की फॉर्म में वेस्ट को डिस्कार्ड करती हैं। और यूरिया का फॉर्मूला क्या होता है? C O N H two, N H two C O N H two, right. अगर आप इसको पढ़ोगे तो N H two C O N H two, C O N H two group जुड़ा होता है जिसको एमाइड ग्रुप कहते हैं। और वो एनिमल्स जो यूरिया की फॉर्म में वेस्ट को डिस्कार्ड करते हैं वो कौन है? Ureotelic organisms.
फिर थर्ड क्लास आती है हमारे पास यूरिक एसिड। इन तीनों में जो सबसे कम टॉक्सिक है वो है यूरिक एसिड, राइट। वो एनिमल्स जो यूरिक एसिड की फॉर्म में अपने वेस्ट को डिस्कार्ड करते हैं वो कहलाते हैं यूरिकोटेलिक ऑर्गेनिज्म। इसमें आते हैं रेप्टाइल्स, इंसेक्ट्स और बर्ड्स, राइट। तो डायग्राम में आपके लिखा है birds, many reptiles, insects, snails, ये सब किसकी फॉर्म में अपने वेस्ट को डिस्कार्ड करते हैं? Uric acid. अब ये सिर्फ और सिर्फ नाइट्रोजनस वेस्ट की बात करी थी अभी हमने। नाइट्रोजनस वेस्ट तीन तरह के कंपाउंड्स की फॉर्म में रिलीज हो रहा है और तीनों कंपाउंड्स कौन-कौन से हैं? अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड्स। तो अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स अपनी अपनी कन्वेंस के हिसाब से इन तीनों में से किसी एक फॉर्म में अपने नाइट्रोजनस वेस्ट को डिस्कार्ड कर रहे हैं। Got it? इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है जिसके लिए मैंने आपको ये एक्स्ट्रा मटेरियल यहाँ पर इंक्लूड करके दिखाया है। और वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या आता है कि अलग-अलग जीवों में, चाहे वो वर्टिब्रेट्स हैं, चाहे वो इनवर्टिब्रेट्स हैं, चाहे वो कॉर्डेट्स हैं, चाहे वो इनकॉर्डेट्स हैं। अब ये कॉर्डेट और इन नॉन कॉर्डेट्स, वर्टिब्रेट्स और इनवर्टिब्रेट्स, ये होते क्या हैं, ये हम अपनी क्लासिफिकेशन वाली क्लास में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर मैं सिर्फ इनके नाम इंट्रोड्यूस करा रही हूँ, क्यों? क्योंकि मुझे ये बताना है कि कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स में चीफ एक्सक्रीटरी सेल्स या चीफ एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स कौन-कौन से होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन अभी आपके सामने आएगा। पहले तो मैंने अमीबा के लिए बताया, तो अमीबा तो क्या करता है, सेल सरफेस के थ्रू ही करता है, सेल मेम्ब्रेन के थ्रू ही करता है। उसकी तो सेल मेम्ब्रेन जो है वो क्या है, एनवायरनमेंट के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होती है। Got it? इसके बाद आपके जो पोरीफेरा हैं, पोरीफेरा स्पंज जिसके अंदर आते हैं, वो भी बॉडी सरफेस के थ्रू एक्सक्रीटरी वेस्ट को डिस्कार्ड करते हैं। टीनोफोरा एनल पोर्स के थ्रू करता है। और प्लेटी एलमेंथी जिसके अंदर कौन आता है, टीनिया सोलियम या टेप वॉर्म्स, फ्लैट वॉर्म्स, ठीक है, प्लेनेरिया, फेसियोला, ये सब क्या हैं, इसी के एनिमल्स होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट आएगा फ्लेम सेल्स, राइट, जिन्हें हम क्या बोलते हैं हिंदी में, ज्वाला कोशिकाएँ, ठीक है। और अमोनिया की फॉर्म में अपने वेस्ट को डिस्कार्ड किया। इनके जो नेफ्रीडिया हैं वो प्रोटोनेफ्रीडिया टाइप के होते हैं और इनके पास में कौन सी स्पेशल सेल्स होती हैं, फ्लेम सेल्स होती हैं। फिर इसके बाद हमारे सामने आते हैं रोटिफर्स, जो ये भी प्लेटीहेलमिन्थीस से एडवांस है, रोटिफर्स, उनमें भी फ्लेम, फ्लेम सेल्स हैं। नेक्स्ट फाइलम एंटर करते हैं हम कहाँ पर, एस्केहेलमिन्थीस, राउंड वॉर्म्स जिन्हें कहते हैं। दूसरा नाम है इनका निमेटोडा और यहाँ पर हमने लिखा है निमेटोहेलमिन्थीस।
इनके पास स्पेशल टाइप की सेल्स होती हैं जिनको हम कहते हैं रेनेट सेल्स, और ये अपना वेस्ट किस फॉर्म में डिस्कार्ड करते हैं? अमोनिया एंड और यूरिया दोनों की फॉर्म में। देखिए फाइलम है, किसी एक एनिमल के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, तो एक फाइलम के अंदर बहुत सारी क्लास होती है। अगर हायरार्की की बात करोगे आप, क्लासिफिकेशन करते हैं, तो सबसे पहले किंगडम आया, फिर फाइलम आया, फिर फाइलम के अंदर क्या आएगा? क्लास आएगी, फिर ऑर्डर है, फिर फैमिली है, फिर जीनस है, फिर स्पीसीज है, राइट। तो यहाँ, यहाँ पर हमारे सामने क्या आया है, ये बहुत बड़े लेवल पे हम ग्रुप में बात कर रहे हैं, तो बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनमें से कुछ अमोनिया डिस्कार्ड करेंगे, कुछ यूरिया डिस्कार्ड करेंगे। देन हमारे सामने आता है एनालिड्स, ठीक है। एनालिड्स जिसमें, जिसका रिप्रेजेंटेटिव एनिमल कौन होता है? केंचुआ, अर्थवॉर्म। वो जाना पहचाना सा है हम सबके लिए। यहाँ पर जो नेफ्रीडिया होते हैं वो मेटानेफ्रीडिया होते हैं, किसमें? नेरिस में और लीच में। और मेटानेफ्रीडिया जो है वो आपके दैट इज क्लोरागोजन सेल्स जो होती हैं वो अर्थवॉर्म में, राइट। तो स्पेशली यहाँ पर जो ऑर्गन आप आंसर करोगे वो क्या लिखोगे? नेफ्रीडिया। क्या लिखेंगे आप आंसर? नेफ्रीडिया। और वेस्ट किस फॉर्म में डिस्कार्ड हुआ? अमोनिया और यूरिया की फॉर्म में। ऑर्थोपोडा के पास में भी बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन आया, मैलपीगियन ट्यूब्यूल्स होती हैं जो यूरिक एसिड और अमोनिया की फॉर्म में वेस्ट डिस्कार्ड करती हैं। मैंने पिछली स्लाइड में डिस्कस किया था कि जो लोग जमीन पे रहते हैं, टेरेस्ट्रियल ऑर्थोपोड्स होते हैं, वो यूरिक एसिड देते हैं, कीड़े मकोड़े, और जो पानी में रहने वाले हैं वो अमोनिया की फॉर्म में अपने वेस्ट को डिस्कार्ड करते हैं। मोलस्का जिनके ऊपर शेल पाया जाता है, इनका कैरेक्टरिस्टिक फीचर था, इनके पास थी रीनल ग्लैंड्स या फिर organ of that is Bojanus, specially in Pila और यूनियो में। और इसे हमने दूसरे बार में कहा तो इन्हें कहते हैं केबर्स ऑर्गन। किस काम में आते हैं? केबर्स ऑर्गन आते हैं एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को रिलीज करने की फॉर्म में के काम में। और ये किस में पाया जाता है? मोलस्का में पाया जाता है। अगर एक्वेटिक मोलस्क है, पानी में रहने वाला मोलस्क है, तो वो क्या करेगा? अमोनिया की फॉर्म में डिस्कार्ड करेगा, ठीक है। और लार्वल फॉर्म में, लेकिन ये क्या करते हैं? यूरिक एसिड की फॉर्म में डिस्कार्ड करते हैं। इकाइनोडर्मेटा जिसकी बॉडी पे कांटे कांटे से होते हैं, स्पेशली इनके पास एक ऑर्गन होता है जिसको ट्यूब फीट कहते हैं। ट्यूब फीट के थ्रू क्या करते हैं? ये अपने वेस्ट को डिस्कार्ड करते हैं। और इनके पास में जो वाटर कैनाल सिस्टम होता है, राइट, ठीक है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम, इसको स्पेसिफिक नाम दिया जाता है। कैनाल सिस्टम है हमारे सामने किस पे? पोरीफेरा में। यहाँ पर हम नाम देते हैं उसको water vascular system. Vascular bundle नहीं बोलना है, वेस्कुलर बंडल्स पाए जाते हैं प्लांट्स में, जो कौन से होते हैं? जाइलम और फ्लोएम। इस एनिमल के पास क्या है आपके सामने? Water vascular system.
ये अपना वेस्ट डिस्कार्ड करता है अमोनिया की फॉर्म में। ये कुछ इंपॉर्टेंट से क्वेश्चन क्रिएट होते हैं हमेशा जो एग्जाम्स में रिपीटेड पूछे ही जाते हैं। तो ये वाला सेक्शन मैंने specially competition point of view से इंट्रोड्यूस कराया था। चलिए तो अब बात करते हैं अपने खुद के रेस्पिरेटरी एक्सक्रीटरी सिस्टम की, राइट। हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं? हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम में एक जोड़ी किडनी होती है जिसे साइंस की लैंग्वेज में वृक्क कहते हैं और हिंदी में गुर्दा कहते हैं। किडनी साइंस में की लैंग्वेज में क्या कहते हैं इसको? वृक्क। कितनी होती हैं? एक जोड़ी होती हैं, लेफ्ट और राइट दोनों साइड प्रेजेंट होती हैं। इसके बाद दोनों किडनी से एक ट्यूब निकलती है जो ब्लैडर तक जाती है और इन ट्यूब्स को बोलते हैं यूरेटर, क्योंकि किडनी दो हैं तो यूरेटर भी कितने हैं हमारे पास में? दो। दोनों किडनी का जो मेन काम है वो यूरिन को फिल्टर करना था और फिल्टर करने के बाद में यूरेटर के थ्रू ये लंबे टाइम तक कहाँ स्टोर रहती है? ब्लैडर के अंदर। ब्लैडर एक मस्कुलर बैग है जो यूरिन को तब तक इकट्ठा करके रखता है जब तक कि हम यूरिन को बॉडी से डिस्कार्ड नहीं कर देते हैं, राइट। तो यूरिन के बॉडी से डिस्कार्ड करने की प्रोसेस को बोलते हैं मिक्ट्यूरेशन। चलिए बात करते हैं किडनी कैसी होती है, कैसी शेप की होती है, कहाँ पर हमारी बॉडी में प्रेजेंट होती है। तो हमने कहा in humans the excretory system consist of a pair of kidney, one pair of ureter and a pair urinary bladder and one urethra. और यूरेथ्रा के थ्रू हम क्या करते हैं, यूरेथ्रा वो कॉमन ओपनिंग है जिसके थ्रू वेस्ट को डिस्कार्ड किया जाता है। किडनी रेडिश ब्राउन कलर की होती है, बीन शेप्ड होती है और अगर हम अपने कॉलम्स की बात करते हैं तो ये लास्ट के थोरेसिक और थर्ड लंबर वर्टिब्रा के पास पाई जाती है। लेकिन ये वर्टिब्रल कॉलम हमारा कहाँ होता है? डोर्सल साइड में, और किडनी प्रेजेंट होती है वेंट्रल, वेंट्रोलेटरल, वेंट्रल माने आगे की तरफ और लेटरल माने साइड में, राइट। जो किडनी है, किडनी का साइज लंबाई में 10 से 12 सेंटीमीटर होता है, चौड़ाई में 5 से 7 सेंटीमीटर होता है और थिकनेस होती है इसकी 2 टू 3 सेंटीमीटर। वजन होता है इसका 120 to 170 gram, on an average we can take it as 140 gram. ये था आपके सामने डायग्राम किडनी का। देखिए वेना केवा कौन सी थी? वेना केवा तो ब्लड ले जाने वाली है, है ना, और लाने वाली कौन सी होती है? आर्टरी होती है। तो जो किडनी को ब्लड देती है उस आर्टरी का नाम क्या है? Renal artery. Renal word हमेशा यूज होता है किडनी के लिए, हेपेटिक वर्ड यूज होता है हमेशा लिवर के लिए। तो कुछ एक ऐसे वर्ड्स हैं जो बता रहे हैं कि वो किस ऑर्गन से एसोसिएटेड है।
ऑर्गन्स को ब्लड देने वाली जो वेसल होती है वो आर्टरी होती है और ऑर्गन से ब्लड ले जाने वाली जो वेसल होती है वो वेन होती है। ठीक है, आपके सामने डायग्राम दिखाया। और ये जो किडनी के ऊपर येलो कलर की डिज़ाइन सी बनी हुई है, ये डिज़ाइन हम अलग से डिस्कस करेंगे। एड्रिनल ग्लैंड जो एक एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह काम करती है और बहुत सारे एक स्पेसिफिक हार्मोन को रिलीज करती है। तो जितने भी हार्मोन्स हैं वो हम एंडोक्राइन या फिर पर्टिकुलरली एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ग्लैंड वाले सेक्शन में डिस्कस करेंगे। और वैसे तो इसको अभी हम जो नेक्स्ट मेरी वीडियो आने वाली है वो नया चैप्टर होगा कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन। तो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में मैं इलेक्ट्रिक और केमिकल दोनों पे बात करूंगी, तो वहाँ पर हम जो न्यूरल कंट्रोल है वो भी बात करेंगे और जो केमिकल कंट्रोल है वो भी बात करेंगे। तो जब केमिकल कंट्रोल की बात करेंगे तब हम वहाँ पर सारी ग्लैंड्स के बारे में बातचीत करेंगे आपके साथ में। तो चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट चलते हैं। किडनी को ये जो काम फिल्ट्रेशन का है ये कराता कौन है? तो किडनी की जो सबसे छोटी यूनिट होती है जिसके दम पे किडनी काम करती है उस यूनिट को बोलते हैं नेफ्रॉन। किडनी मिलकर के बनी होती है अनकाउंटेबल छोटी छोटी यूनिट से, जिसे आपने क्या नाम दिया, नेफ्रॉन दिया। देखिए मैंने कोशिश की है इस डायग्राम की हेल्प से आपको बताने के लिए कि एग्जैक्टली नेफ्रॉन कहाँ पे और कैसे सिचुएटेड होता है। एक किडनी की सेक्शन कटिंग मैंने आपके सामने ली। पहले आप इस डायग्राम को देखिए, ये किडनी है और किडनी में, ठीक है, किडनी बेसिकली दो पार्ट्स में बटी हुई है, एक तो कॉर्टेक्स और एक इसका मेडुला। ठीक है, मेडुला में ये जो पिरामिड जैसी शेप हमें दिखाई दे रही है, ठीक है, ये जो पिरामिड जैसी शेप दिखाई दे रही है इसमें बहुत सारे कॉलम्स रहेंगे और यहाँ पर पूरा पूरा जो स्ट्रक्चर बना हुआ है, चाहे कॉर्टेक्स है चाहे मेडुला है, मिलके बना है किससे, नेफ्रॉन से, सब कुछ नेफ्रॉन से। कॉर्टेक्स में छोटे छोटे नेफ्रॉन होते हैं, उनको कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स कहते हैं। मेडुला में जो नेफ्रॉन्स होते हैं उनकी हेनले लूप लंबी होती है, मतलब उनका जो फिल्टर वाला पोर्शन जो होता है वो तो कॉर्टेक्स साइड होता है और इसके बाद जो इनकी ट्यूब होती है वो मेडुला तक जाती है। तो ऐसे हार्मो-, ऐसे नेफ्रॉन्स को जंक्स्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन्स कहा जाता है। आपके सामने डायग्राम दिखाया जा रहा है, राइट। ये पिरामिड है, पिरामिड के अंदर की तरफ इसका क्या जा रहा है, लूप वाला पोर्शन जा रहा है। This upper portion is called cortex. तो अगर आप बात करोगे किसकी, इसी नेफ्रॉन की, तो नेफ्रॉन में एक आने वाली वेसल, एक जाने वाली वेसल और यहाँ पर बहुत बड़ा जाल सा है जो फिल्ट्रेशन का काम करता है। और इसके बाद आती है तुम्हारी क्या, that is Henle loop, right. ये आपने हेनले लूप बनाई। तो ये वाला जो पोर्शन है ये डिप रहेगा कॉर्टेक्स में और ये रहेगा मेडुला में। तो यहाँ पर जो पर्टिकुलर नेफ्रॉन सिर्फ कॉर्टेक्स कॉर्टेक्स को डील करते हैं उनके पास हेनले लूप या तो होती नहीं है, होती है तो बहुत ही छोटी सी होती है।
तो अब हम बता रहे हैं कि इस नेफ्रॉन का कौन कौन सा स्ट्रक्चर है, बहुत पूछा जाने वाला क्वेश्चन। क्यों? क्योंकि असली काम जो फिल्ट्रेशन का होता है वो कौन करता है, इस ग्लोमेरुलस में होता है। और ये ग्लोमेरुलस होता क्या है? ग्लोमेरुलस कुछ नहीं होता, जो कैपिलरीज है उस कैपिलरीज का नेटवर्क इस तरीके से बना है कि उसने छलनी जैसा स्ट्रक्चर बना लिया, सीव जैसा स्ट्रक्चर बना लिया, राइट। तो वो क्या कहलाता है? ग्लोमेरुलस कहलाता है। और इसका बेसिक काम क्या है? That is blood में से नाइट्रोजनस वेस्ट को छानना और आगे पास ऑन करना, ठीक है। तो जो पर्टिकुलर एट्रियोल लेकर के आई है वो बोलते हैं हम उसको एफरेंट एट्रियोल, थोड़ी मोटी होती है, और इफरेंट एट्रियोल जो इसमें से बाहर निकलती है पतली होती है और उसके पास प्रेशर ज़्यादा होता है। तो यहाँ भी मैं आपको याद करने वाली ऐसे ही बता देती हूँ एक छोटा सा कॉन्सेप्ट जो मैंने, मैंने अपने खुद के लिए बनाया और आप बच्चों के लिए भी मैं डिलीवर कर रही हूँ। ऐसे ही ए से आना, ठीक है, तो जो किडनी में आ रही है, जो नेफ्रॉन में आ रही है वो एफरेंट एट्रियोल, और ई फॉर एग्जिट, जो इससे निकल रही है वो कौन सी है, इफरेंट एट्रियोल। तो कभी अगर कंफ्यूज हो तो ऐसे छोटे मोटे से अपने क्लूज बना लेने चाहिए ताकि हमें चीजें याद रहें। चलिए इसके बाद ये कहाँ पहुंचेगा, नाइट्रोजनस वेस्ट कहाँ से पहुंचेगा, जैसे आपने यूरिन कहा वो एक ट्यूब में पहुंचेगा, लेकिन ये ट्यूब शुरू शुरू में बहुत ज़्यादा मुड़ी हुई है, तो मुड़ी हुई को हमने वर्ड दिया कॉन्वोल्यूटेड, राइट। तो स्टार्टिंग में जब मुड़ी हुई है तो उसको हम बोल रहे हैं proximal convoluted tubule, that is एक कट शॉर्ट में हम इसको बोलते हैं पीसीटी, ठीक है। फिर इसके बाद पीसीटी आई और ये एक यू पिन जैसा स्ट्रक्चर बनाया। इस यू पिन में बहुत सारे अलग अलग, कहीं मोटी हो रही है कहीं पतली हो रही है, हर किसी का अपना एक काम है, लेकिन हम इतना डिटेल अभी यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं, वो हम अपने मेंस की तैयारी में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर इसने बोला इस लूप का नाम क्या है, हेनले लूप, और इसके साथ साथ इसी के पैरेलल ब्लड वेसल्स रन जो कर रही है वो कौन सी है, वासा रेक्टा। वासा रेक्टा और हेनले लूप में हमेशा काउंटर करंट क्रिएट होता है जो यूरिन के बनने और यूरिन के डिस्कार्ड होने में हेल्प करता है। चलिए इसके बाद ये वापस से जो हेनले लूप की ट्यूब है ये फिर जाकर के थोड़ी सी मुड़ जाती है और ये क्या बनाती है, DCT, that is distal end पे convoluted tubule. Finally this urine is now going to collect in collecting duct, ठीक है। ये छोटा सा इसका प्रोसीजर था और किस तरीके से नेफ्रॉन काम करता है यूरिन को पास आउट करने में। देखिए फिर से मैंने आपके सामने एक सिंपल सा डायग्राम बनाया और क्लियर डायग्राम बनाने की कोशिश की जिसमें नेफ्रॉन दिखाया है। नेफ्रॉन में आने वाली थोड़ी सी मोटी होती है, जाने वाली थोड़ी सी पतली है। ये जो ग्लोमेरुलस है ये कैपिलरीज का बना हुआ नेटवर्क है, ठीक है, जो फिल्टर की तरह काम करता है, और वो मेन कैप्सूल है।
वुमेन कैप्सूल क्या है? कप जैसा स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिसके अंदर सबसे पहले यूरिन छन के आती है। यहाँ पर यूरिन के फिल्ट्रेशन को अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहा जाता है। बच्चों, अगर आप जानना चाहते हैं कि यूरिन का पीएच कैसा होता है, यूरिन का कलर कैसा होता है, तो मैं आपको बताती हूँ, यूरिन का पीएच हल्का सा एसिडिक होता है। और यूरिन नॉर्मली तो पेल येलो कलर की होती है, लाइट येलो कलर की होती है, लेकिन अगर हम पानी नहीं पियेंगे या पानी ज़्यादा पियेंगे तो इसका कलर वेरी करता है। बायोलॉजी में कभी टू प्लस टू फोर नहीं होते हैं, that depends upon the conditions, right, कि किस तरह की कंडीशन हम बॉडी को प्रोवाइड करा रहे हैं। देखिए, ये जो हेनले लूप नीचे उतर रही थी इसको बोलते हैं डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनलेस, ऊपर चढ़ रही है उसको असेंडिंग लूप ऑफ हेनलेस। इसके पैरेलल रन करने वाली वासा रेक्टा, स्टार्टिंग में जहाँ पे ये ट्यूब मुड़ी हुई है that is PCT, और एंड में जहाँ पे मुड़ी हुई है that is DCT. और बहुत इंपॉर्टेंट, ये देखिए, ये जो हमने क्या करा, दोबारा से इसमें से कुछ पर्टिकुलर सेक्शन को बताया, तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि मेलपीगियन बॉडी किन चीज़ों से मिलकर के बनी है। इसी नेफ्रॉन में सिर्फ फिल्टर और वुमेन कैप्सूल को क्या वो नाम दिया जाता है, एक स्पेसिफिक नाम दिया जाता है, and the particular name is known as Malpighian body, right. यहाँ पर मैंने इसको काम करते हुए दिखाया। अगर आप जानना चाहते हैं और डिटेल में इससे ज़्यादा, तो जुड़िए हमारी फटाफट से ऑनलाइन क्लासेस में। आइए, ऑनलाइन क्लासेस में हम बहुत सारा मैटर डिस्कस करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, तो देर मत करिए, फटाफट से हमारी ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन करिए। अच्छा, इसके अलावा बता रहे हैं कि नाइट्रोजन वेस्ट तो बॉडी डिस्कार्ड, डिस्कार्ड करती करती है। क्यों करती है डिस्कार्ड? क्योंकि वो अपने नाइट्रोजनस वेस्ट को टॉलरेट नहीं कर सकती। कभी-कभी हमारे साथ अनफॉर्चुनेटली ऐसा हो जाता है कि हमारी दोनों किडनियाँ खराब हो जाती हैं, और जब दोनों किडनी खराब हो जाती हैं तब उस केस में क्या होता है, एक आर्टिफिशियल किडनी को यूज़ कराया जाता है, आर्टिफिशियल मशीन को एज अ किडनी की तरह यूज़ कराया जाता है। उस पर्टिकुलर प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, हीमोडायलिसिस, राइट। ये प्रोसेस क्या कहलाती है, हीमोडायलिसिस। कब होता है, हमने बात करी, in case of kidney failure an artificial kidney can be used. An artificial kidney is a machine और device that remove the nitrogenous waste from the blood through the particular process known as dialysis. Artificial kidney contain a number of tubes with a semi-permeable lining suspended in a tank filled with the dialyzed fluid. Normally in a healthy adult हम बात कर रहे हैं कि एक दिन में किडनी जो है वो 180 लीटर ब्लड को छानती है, लेकिन इस 180 लीटर ब्लड में से सिर्फ और सिर्फ 1 से 1.5 लीटर यूरिन ही बॉडी से डिस्कार्ड करती है। बाकी इसके अंदर से जो पानी है वो बार बार री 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 एब्जॉर्प्शन होता रहता है पानी का। तो यहाँ पर होता क्या है, देखिए पेशेंट है, राइट, पेशेंट हॉस्पिटल गया, यहाँ से जो कनेक्ट है उसकी वेसल्स के साथ में, राइट, इसका ब्लड निकलना स्टार्ट हुआ। ये गया आपके सामने, पंप किया और ये आपके सामने जो है ये यहाँ पर मेम्ब्रेन यूज़ की गई है, ठीक है। किसकी तरह जैसे सेल मेम्ब्रेन होती है इसी तरीके से सेलेक्टिवली सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है। और यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट काम करेगा डिफ्यूजन का, नाइट्रोजनस वेस्ट हमेशा ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन से कम कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करेंगे। इस डायलाइजर के पास में, इस डायलाइजिंग मशीन के पास में सब कुछ है एक्सेप्ट नाइट्रोजनस वेस्ट। हमारे ब्लड में से नाइट्रोजनस वेस्ट हम और, और इसके पास तो नाइट्रोजन नहीं है लेकिन हमारे पास नाइट्रोजन है, तो ये क्या करेगा, नाइट्रोजन को ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन से कम कॉन्सेंट्रेशन की तरफ फिल्टर आउट कर देगा, राइट, ठीक है। तो इस डायलाइजिंग सोल्यूशन के पास क्या था, इसके पास नाइट्रोजन नहीं था, बाकी सब कुछ है। फिर क्वेश्चन आता है तो आप इसको आंसर कर सकते हैं। अब यहाँ से सारा की सारा नाइट्रोजन क्या हो गया, अलग से इकट्ठा हो गया। That is dialysing solution था, this dialysing solution use containing urea. Finally इसके बाद जब ब्लड प्यूरिफाई हुआ इसी मेम्ब्रेन के थ्रू जो वेस्ट था वो तो निकल गया, और जो बिना वेस्ट वाला ब्लड है ये वापस से क्या करा जाता है, पेशेंट को फिर से चढ़ा दिया जाता है। अब देखिए बात कर रहे हैं सिर्फ नाइट्रोजन का वेस्ट ही बॉडी से डिस्कार्ड नहीं किया जाता है, इसके अलावा बॉडी के लिए और भी वेस्ट मटेरियल है जिसको हम अलग अलग फॉर्म में डिस्कार्ड करते हैं। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी को नहीं चाहिए तो वो क्या करती है, लंग्स के थ्रू डिस्कार्ड कर देती है। बहुत सारे मिनरल्स वगैरह जो टॉक्सिक होते हैं उसको बॉडी स्वेट के थ्रू डिस्कार्ड कर देती है, और जो अनडाइजेस्टेड फूड था उसे हम इजेशन के थ्रू डिस्कार्ड कर देते हैं। कई बार लोग इजेशन को भी एक्सक्रीशन समझ लेते हैं, बट नहीं, एक्सक्रीशन वो नहीं है, राइट। एक्सक्रीशन का मतलब होता है वो एक ब्रॉड प्रोसेस जिसमें नाइट्रोजन के वेस्ट को बॉडी से डिस्कार्ड किया जा रहा है या फिर दूसरे वेस्ट को भी बॉडी से डिस्कार्ड किया जाता है। तो यहाँ पर ईजेशन इसका एक स्टेप हो सकता है, लेकिन बड़े सेंस में जब हम बात कर रहे हैं excretion is directly proportional to discard of nitrogenous waste from the body. अब क्या है ये एक्सक्रीशन की प्रोसेस सिर्फ हम में होती है या दूसरे एनिमल्स में होती है? क्योंकि दूसरे एनिमल्स में और अपने आप में तो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन प्लांट्स में अभी हमने बात नहीं करी। जब हमने रेस्पिरेशन और ब्रीदिंग प्लांट्स में साथ साथ पढ़ा है तो हम एक्सक्रीशन भी पढ़ेंगे। बिल्कुल जो भी कोई लिविंग है, ऑर्गेनिज्म है, उसके अंदर सेल में मेटाबॉलिज्म होता है, रेस्पिरेशन होता है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है, फूड का ब्रेकडाउन होता है और फाइनली टॉक्सिक मटेरियल प्रोड्यूस भी होते हैं। तो जब टॉक्सिक मटेरियल प्रोड्यूस हुए हैं तो ये टॉक्सिक मटेरियल ज़रूरी है कि बॉडी से डिस्कार्ड भी किए जाएं। लेकिन हाँ, तरीका अलग हो सकता है। प्लांट्स हमारी तरह यूरिनेट नहीं करते हैं एक्सक्रीशन के दौरान, राइट, उत्सर्जन के दौरान। प्लांट्स में एक्सक्रीशन का तरीका कुछ अलग है और उसके वेस्ट के नाम भी कुछ अलग है। प्लांट के लिए सबसे पहला तो वेस्ट मटेरियल जो है वो ऑक्सीजन है, जिसे हम प्राणवायु कहते हैं। उसके लिए, प्लांट के लिए ये वेस्ट है और ये एक्सक्रीशन के प्रोसेस के थ्रू क्या कर रहा है, अपनी बॉडी से वेस्ट को डिस्कार्ड कर रहा है। तो हमारा तो भला हो जाता है यहाँ चलते चलते। प्लांट ने ऑक्सीजन रिलीज करी और हमने फटाफट से उसको ले ली, राइट। इसके अलावा पानी है वो ट्रांसपिरेशन के थ्रू बॉडी से डिस्कार्ड कर देता है। और बहुत सारे कौन कौन से हो सकते हैं, तो हमने बताया यहाँ पे the plants use the fact that many of their tissue consist of dead cells and they can even lose some parts such as leaves, ठीक है भाई, सीधी सी बात है। उसके अलावा जब वो वेस्ट को रिलीज करने का तरीका है वो बड़े सेंस में अपनी पूरी पत्तियां गिरा देता है। साल में एक बार प्लांट अपनी सारी पत्तियां गिरा देते हैं ताकि उनके अंदर जो टॉक्सिक लीव्स वगैरह में इकट्ठे हुए थे वो सारे के सारे डिस्कार्ड हो जाएं। यही साथ साथ में इसके अलावा और भी कुछ एक वेस्ट मटेरियल हैं जो प्लांट को नहीं चाहिए लेकिन हम लोग उनको फर्दर यूज़ कर लेते हैं। जैसे कौन कौन से हो सकते हैं, रेजिन है, गम है, ठीक है, ये सब क्या है, वेस्ट मटेरियल की फॉर्म में प्लांट से डिस्कार्ड होते हैं और इनको ह्यूमन पर्पस से या ह्यूमन वेलफेयर में कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से यूज़ कर लिया जाता है। एक यहाँ पे डायग्राम दिखाया है जिसमें पानी की जो बूंदें हैं वो इस पत्ती के किनारे किनारे पर इकट्ठी हो रखी हैं। तो पानी का जो लॉस है प्लांट्स ट्रांसपिरेशन के थ्रू भी करते हैं और इस पानी की बूंद का, राइट, इसे पानी का बूंदों की फॉर्म में डिस्कार्ड होने की प्रोसेस को एक अलग से नाम दिया जाता है गटेशन। वो भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखिए दोस्तों, आप इंतजार कर रहे होंगे अभी इस टॉपिक में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं आज आपके साथ डिस्कस नहीं कर पाई हूँ। क्यों? क्योंकि हमारी लिमिटेशंस हैं। किडनी से किडनी खराब हो जाती है तो और कौन कौन सी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, अफेक्टेड जो डिसऑर्डर्स हैं या यहाँ से रिलेटेड डिसऑर्डर्स हैं वो कौन कौन से हो सकते हैं। अगर आप सारी चीज़ों को एक साथ पढ़ना चाहते हैं और डिटेल में जानना चाहते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस और भी सॉल्व करना चाहते हैं, तो फिर आपको हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करनी पड़ेंगी। लास्ट सेक्शन की तरफ आते हैं जिसमें हम क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हम बात करेंगे कि ह्यूमन के एक्सक्रीटरी सिस्टम में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। मैंने कहा किडनी है, कितनी कितनी, दो, ओके, एक पेयर यूरेटर, एक यूरेथ्रा। तो क्या ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑल ऑफ the above ही सही हो सकता है, इसके अलावा और तो कोई बात नहीं है। चलिए फिर हमने कहा excretory product of reptile, reptiles में कौन सा हुआ करता था? रेप्टाइल्स में सबसे कम टॉक्सिक वाला होता है जिसका नाम है uric acid. Network of capillaries that forms filter in basic unit of kidney is called, basic unit of kidney क्या है? नेफ्रॉन, राइट। नेफ्रॉन में जो फिल्टर बनाता है वो कौन बनाता है? ग्लोमेरुलस फिल्टर बनाता है। पहले ही हमने बात करी ना, वहाँ पे बहुत सारी क्या होती हैं, ब्लड की कैपिलरीज होती हैं जो इस, इस तरीके से फिल्टर का काम करती हैं। लास्ट जो क्वेश्चन है वो oxygen is considered to be excretory material in animals में। अरे बाप रे बाप, एनिमल्स को तो चाहिए ऑक्सीजन, बैक्टीरिया में ना ना, बिल्कुल सही है। प्लांट्स क्या करते हैं, ऑक्सीजन को एज अ वेस्ट डिस्कार्ड करते हैं अपनी बॉडी से और हम लोग उसको अपने बॉडी में इनहेल करते हैं। क्यों? क्योंकि हमें ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है।
दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। नेक्स्ट वीडियो जिसमें मैं टॉपिक डिस्कस करूंगी आपके साथ कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का, और टॉपिक होगा उसका मेन टॉपिक होगा नर्वस सिस्टम। वो बॉडी वीडियो आपको टाइम पे मिल सके इसके लिए प्लीज़ बेल आइकन दबाना मत भूलिए। दोस्तों तैयारी करने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है आपको, आपको सिर्फ गूगल पे आना है, Play Store पे जाना है और ias with harimohan type करना है, राइट। यहाँ हमारे ऐप पे आपको सारे के सारे क्वेश्चन बैंक्स, लास्ट ईयर के क्वेश्चन बैंक्स और रिसेंट जो भी अपडेट है एग्जामिनेशन से रिलेटेड, क्वेश्चन से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आप हमसे बातचीत करना चाहते हैं, कांटेक्ट करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे मिल सकते हैं, फेसबुक पे मिल सकते हैं, ट्विटर पे मिल सकते हैं, WhatsApp कॉल कर सकते हैं, किसी भी तरीके से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों कहीं मत जाइए, जल्दी से आइए और हमारा ऐप डाउनलोड कर लिए और मेरी इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। बेल आइकन दबाइए ताकि टाइमली आपको नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, मिलती हूँ आपसे फिर अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।